हेलो दोस्तों नमस्कार आज एक बहुत चर्चित मुद्दे के विशे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं जो इस समय थोड़ी से सुर्ख्यां बटोर रहा है कि पाकिस्तान और अमेरिका के मद्द्द सुर्ख्या समझाथे को मनजूरी मिली हैं जैसा कि हम लोग जानते हैं की पाकिस्तान हमारा एक परोशी देश है है एक लेकिन हमारे हमारे परोशी के साथ हमारे जो संबंध है वो जग जाहिर है इस बीच में क्या होता है कि हम लोग ये देखते हैं कि अमेरिका ने क्या किया था अमेरिका का पाकिस्तान के साथ स्त्रक्षा समझाओता हुआ था लेकिन 2020 में ये रक्षा समझाओता कम्प्लीट हो गया था अब उस रक्षा समझाओते के कम्प्लीट होने के बाद कुछ समय तक अमेरिका और पाकिस्तान के रक्षा समझाओते नहीं हुए है जो कहीं ने कहीं एक तरह से भारत के लिए अच्छे संकेत दे रहा था लेकिन अचानक एक घटना घटी है हलाकि अभी इसकी कोई आधिकारिक तौर पे पूरी तरह से सूचना तो नहीं दी गई है लेकिन बात फैक्ट है और ये सही है कि पाकिस्तान और अमेरिका के मध्य सुरक्षा समझाओते को मंजूरी दे गई है पाकिस्तानी काबनेट में इसने अपनी मुहर लगा दी है अब इस रच्छा समझाओते की बात करें तो एक जो समझाओता होता है ये इसे हम लोग क्या करते हैं से हम लोग करते हैं सी आई एस समझाओता के नाम से जाना जाता है क्या होता है ये समझाओता इसके संदर में थोड़ा सा आप लोग को बताता हूं यह एक आधार भुष समझाओता है जो अमेरिका अपने उन सहयोगी राष्ट या देसों के साथ करता है जिनके साथ वह करता है जिनके साथ उनके रक्षा संबन्द अस्थाफित होते हैं उन डेसों के साथ यह समझाओता करता है जैसा कि मैंने बताया आप लोग पहले भी कि यह समझाओता अमेरिका अमेरिका ने क्या किया था पाकिस्तान के साथ किया था लेकिन 2020 में वो समझवता पूरा हो गया था पंदरवर्तों के लिए किया था 2005 में किया था 2020 में कम्प्लीट हो गया था इसके बाद अब अमेरिका ने फिर से यहां पर इस रच्छा समझवते के लिए कदम आगे बढ़ा है कि पाकिस्तानी कैबनेट ने इस पर अपनी मुहर लगा दी है अब यहां पर देखिए इस समझोते में और क्या होता है इस समझोते में यानि कि यह क्या है इस पेसली एक रक्षा संबंध से इस स्रख्शा के रूप में भी काम करता है जिसके सहायता से अवेरिका किसी देश को आसानी से अपने हथ्यार बेज सकता है यहां पर क्या था जब अमेरिका से पाकिस्तान उसके जो आप कहलें कि हतियार होते थे गोला बारूर एतियाद या कोई भी वैपंस इस परकार का उनके डील नहीं कर सकता था अमेरिका के साथ पाकिस्तान नहीं उनसे खरी सकता था लेकिन यह समझाता संपन्न होने के बाद अब पाकिस्तान के लिए आसानी हो गई कि वह अमेरिका से किसी भी परकार के रक्षा सौदे की डील कर सकता है तो इसलिए यह थोड़ा सा एंपोर्टेंट भूमिका में है यह मामला क्योंकि बीच में क्या हुआ कि कहीं न कहीं अमेरिका का पाकिस्तान के तरफ जुकाव कम हो गया था लेकिन इस डील ने कहीं न कहीं भारत को थोड़ा सा सोचने पर मजबूर किया है तो इस दृष्टी से यह समझावता काफी महत्वपूर और चर्चा का बिस है बना हुआ है क्योंकि भारत अगर देखें हम लोग तो एक साइट से चाइना चाइना से हमारे अभी संबंद क्या है काफी अच्छे नहीं चलना है पाकिस्तान से हमारे संबंद वैसे भी सीमा विवाद में उल्जा हुआ है उधर चाइना से भी सीमा विवाद में उल्जा हुआ है और ऐसी दसा में अमेरिका का पाकिस्तान के साथ यह समझावता होना कहीं न कहीं भारत के लिए खत्रे की घंटी तो नहीं कह सकते लेकिन कहीं ने कहीं एक सोचने का जरूर यहां पर आलम बन जाता है, यह ध्यान रखेंगे, क्या होता है, CISMOA, इसका full form देखे, Communication, Interoperability and Security Memorandum of Agreement, इसका full form होता है, आप से examination में पूछ ले, क्या है, यह आपका CISMOA, इसका full form क्या है, तो यहां पर देखे, इसका full form यह है, यानि इस पेसली यह रक्षा सौदों से सम्बंधित, रक्षा समझाओते से सम्बंधित, यह आपका सम्झाओता है, आप देखे, इस सम्झाओते के महत्तफोर कि अगर हम लोग बात करें, तो इसमें आप लोग यहां पर देखे, दोनों देशों के मत्द संजुक्त सैन अभ्यास, यानि इस सम्झाओते के बाद, पाकिस्तान और अमेरिका क्या कर सकते हैं, संजुक्त सैन अभ्यास यहां पर कर सकते हैं, ट्रेनिंग एक दूसरे को ट् करने का यहां पे clean sheet मिल गया दूसरा चीत क्या है पाकिस्तानी सेना अमेरिकी company दोवरा बनाए गए हत्यार का इस्तिमाल कर सकती है यानि कि अब पाकिस्तान को अभी तक क्या था 2020 में समझाता समापत होने के बाद पाकिस्तान अमेरिका से किसी अधिकार के बैपन से रिलेटेड कोई डील नहीं कर सकता था लेकिन अब क्या हुआ अब यहां पर पाकिस्तान को राइट मिल जाएगा कि वह अमेरिका के साथ या अमेरिकी किसी भी कंपणी के साथ किसी भी रच्छा सौधे को अंजाम दे सकता है तो यहां पर इसे रच्छा संबंधों से संबंधित यहां पर छूट मिल गई साथ साथ में पाकिस्तानी सेना को फिर से अमेरिकी हत्यारों की डील करने का अधिकार प्राप्त हो गया यानि अब पाकिस्तानी सेना क्या कर सकती है किसी भी अमेरिकी वैपन्स कंपनी से हत्यारों की कंपनी से क्या कर सकती है डील अस्थाफिद कर सकती है तो यह न्यूज इस समय काफी चर्चा में है बच्चे तो यहां पर यह काफे important रहेगा और कहीं ने कहीं यह IR के तहट भी आपके लिए क्या हो सकता है important हो सकता है क्योंकि देखिए हम भारत भारत के हमारे पडोसी दो मेजर आपके पडोसी है जिनसे अभी हमारे क्या है सीमा विवाद चल रहे हैं तत्काल में सीमा विवाद काफी पहले से लेकिन अभी क्या है थोड़े गर्म जोसी में ये विवाद चल रहे हैं जैसे एक चाइना के साथ और दूसरा हमारा पाकिस्तान के साथ सीमा विवाद है ठीक है सीमा विवाद हमारा बांगलादेश के साथ था लेकिन कुछ मामलों तक उसे क्या किया गया सुझा लिया गया ठीक है लेकिन अभी करेंट मामल में क्या है यह जो दो सीमा विवाद हैं और ऐसी दसा में अमेरिका के साथ पाकिस्तान का यह समझाता होना मैंने पहले भी कहा कहीं न कहीं हमें भारत सरकार को सोचने पर मजबूर करेगा तो ऐसी जानकारियों के लिए हमारे साथ बने रहे हैं सिक्षा कुल के साथ बने रहे ह थान्क यू, धन्यबाद.